आज के ज़माने में सरकारी नौकरी हासिल करना और सरकारी अफसर बनना बहुत ही मुश्किल होता जा रहा है। इस मुश्किल को आसान करने के लिए Sultan Ahmed Institute of Civil Services की शुरुआत अहमदाबाद सुन्नी मुस्लिम वक्फ कमेटी सुल्तान अहमद मुस्लिम यतीम खाने में की गई है। Sultan Ahmed Institute of Civil Services के दो तलबा जी पी एस सी प्रीलिम्स के इम्तहान में कामयाब भी हुए हैं। वाज़ेह है कि दो हज़ार बाईस में सुल्तान अहमद मुस्लिम यतीम खाने में मुकाबला जाती इम्तहानात की तैयारी के लिए बाकायदा क्लास शुरू की गई, जिसका नाम Sultan Ahmed Institute of Civil Services Ahmedabad रखा गया।
इलेवन मंथ कोर्स है पूरा, क्योंकि यू पी एस सी जो है उसमें स्काई is the limit है उसका सिलेबस। तो इलेवन मंथ कोर्स है और इलेवन मंथ कोर्स के अंदर सुबह नौ से शाम के छः बजे तक फुल टाइम हम इनको स्टडी भी यहाँ कराते हैं और सेल्फ स्टडी भी यहाँ कराते हैं, ग्रुप वर्क भी यहीं देते हैं। हमारे पास टोटल पैंतालीस बच्चे हैं। वैसे जी पी एस सी और जी पी एस सी का क्रैश कोर्स और यू पी एस सी के क्रैश कोर्स में हमारे पास करीब हंड्रेड बच्चे थे। उसमें हमारी कौम की पैंतीस बेटियाँ जो है वो ये ट्रेनिंग ले रही हैं सिविल सर्विस के लिए। अभी फ़िलहाल ये जो है ये बैच पास आउट होने के बाद ग्यारह महीने के बाद उनकी कॉम्पिटेंसी जो बन जाएगी, उनकी कैपेसिटी बिल्ड हो जाएगी, उसके बाद उनको एग्ज़ाम देना है, उसके बाद रिज़ल्ट हम सोच सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल बीच में भी जो बच्चों ने दी तो हमारे पांच स्टूडेंट्स जो हैं ये करंट बैच से पांच स्टूडेंट्स ने जी पी एस सी में, चार ने G P S C class one two और एक ने ए सी एफ की मेंस फाइनल क्रैक की, मेन प्रीलिम क्रैक की है।
यहाँ पर मैंने पहले मेरा ग्रेजुएशन कंप्लीट किया बी एस सी में, फिर मैंने अपना मास्टर कंप्लीट किया एम एस सी मैथ्स में। फिर मैंने सोचा कि अभी मुझे CivilServices join करना है। मैंने बहुत सारे प्राइवेट कोचिंग्स लिए ये, फिर मुझे सैयद सर से कांटेक्ट हुआ। मैं आई ए एस ऑफिसर बनना चाहती हूँ। यहाँ पे हमारा नाइन टू सिक्स क्लास रहता है और क्लास के बावजूद भी सर हमारे ऊपर मीन्स कि उनका पूरा वो रहता है कि हम घर पे जाके भी हमारी मेहनत जारी रखें। सर ऑनलाइन हमें असाइनमेंट्स देता है, कुछ वर्क देता है और हम कब भी सर को लिख के भेजते हैं। इवन एक बार मैंने रात को दो बजे लिख के सर को असाइनमेंट भेजा था, सर ने करंटली उसका आंसर किया था और हमारी जो मिस्टेक्स होती है सर वो सब बताते हैं।
मैंने पहले खुद से ही सेल्फ स्टडी करता था, लेकिन मैं इधर की जो नोटिफिकेशन आई थी उसमें जी पी एस सी और यू पी एस सी के क्लास इधर कराएंगे ऐसा लिखा हुआ था, तो उसके बाद यहाँ पे क्लास ज्वाइन की सिविल सर्विसेज के लिए। और मेन गोल पहले मेरा जी पी एस सी का ही था, लेकिन फिर यहाँ पर आने के बाद यू पी एस सी का थोड़ा सिलेबस देखा तो वो सेम ही था, सिर्फ लैंग्वेज का डिफरेंस था। फिर उसके बाद I P S गोल बनाया और इधर पर सिविल सर्विस की क्लास ज्वाइन की।
रिटायर्ड I P S अफसर मोहम्मद हबीब निर्मावाला साहब ने बताया कि हम चाहते हैं कि बच्चे G P S C, U P S C और दीगर मुकाबला जाती इम्तहानात में पास होकर आई ए एस और I P S अफसर बने और सरकारी नौकरी हासिल कर सकें। इस मकसद के तहत हमने दो अक्टूबर दो हज़ार बाईस को Sultan Ahmed Institute of Civil Service नाम की तंजीम की शुरुआत की, जिसमें फ़िलहाल काफ़ी बच्चे तालीम हासिल कर रहे हैं।
हैं वो यू पी एस सी में और जी पी एस सी में उनके through I A S, I P S या जी पी एस सी की क्लास वन ऑफिसर्स में सिलेक्ट हों, उसके लिए उनको प्रॉपर गाइडेंस मिले और उनको पूरा एकेडमिक रीत से उनको तैयार किया जाए। उस पर्पज़ से हमने Sultan Ahmed Institute of Civil Services Ahmedabad SICSA नाम की संस्था का दो अक्टूबर दो हज़ार बाईस के रोज़ टैगोर हॉल से हमने उसका लॉन्च किया था और अल्हम्दुलिल्लाह इस प्रोग्राम में काफ़ी बच्चे इसमें फ़ायदा ले रहे हैं।
ये नाइनटीन फिफ्टी फोर से सुल्तान अहमद इंस्टीट्यूट थी। मैं नाइन्टी सेवन में इधर ज्वाइन हुआ। जब से computer center, fashion design institute, language cell और I T I का पूरा सेंटर एस्टेब्लिश किया। हम करियर काउंसलिंग का काम करते हैं, जिसमें मेडिकल में गवर्नमेंट एड्स के साथ बच्चों को एडमिशन दिलाते हैं। Every year seventeen to nineteen बच्चे को एडमिशन होता है और इंजीनियरिंग में एडमिशन दिलाते हैं और उसको भी गवर्नमेंट स्कॉलरशिप का भी गाइडेंस देते हैं और उसको फॉर्म फिलअप करते हैं। और मेडिकल के अंदर हम आयुष्मान कार्ड का, जिससे गरीब तबका है वो उनको फ्री में ट्रीटमेंट मिलता है।
तालीम की ये पहल ने आज समाज में नई रोशनी की किरण पैदा की है और एक गरीब बच्चे को भी उड़ान भरने के लिए राग़िब किया है। अहमदाबाद से ETV Bharat के लिए रोशन आरा की रिपोर्ट।